Hi guys, so welcome back to another video. I hope आप सब लोग मस्त और टकाटक होंगे। सो गाइस आज है डेट थर्ड जुलाई एंड आज mutual fund portfolio का अपडेट आया है, वो मैं आगे आपको दूँगा। उससे पहले गाइस उससे पहले गाइस कमेंट्स में बताओ कि आप लोग को आज कितना पॉजिटिव या नेगेटिव आया है, जो भी आया है कमेंट्स में बताओ सो हमें भी पता चले। बाकी गाइस आज मैं आपसे दूसरा आर्टिकल एक शेयर करूँगा सेकंड और एक आर्टिकल शेयर करूँगा कौन से मिड कैप फंड है जो आप इन्वेस्टमेंट करने के बारे में अगर सोच रहे हो तो कंसीडर करके अपने लेवल पे उसके बाद और रिसर्च करके अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो गाइज वो फंड्स एक आर्टिकल्स के हिसाब से जो रेकमेंड किया मैं आपको एक शेयर करूँगा, बट आप अपने लेवल पे और रिसर्च करना एंड then decision लेने से पहले कभी भी आप कुछ भी इन्वेस्टमेंट करते हो गाइस तो पहले पूरी रिसर्च करना, फिर अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी पे इन्वेस्टमेंट करना, ओके। और थर्ड अपडेट गाइज मैं अपना स्टॉक portfolio का अपडेट दूँगा गाइज आज क्या ऊपर आया है या नीचे जो भी आया है वहाँ का भी दिखाऊँगा, स्टॉक portfolio का भी। और जो लोग वीडियो पे पहली बार आ रहे हैं गाइज, आपको जस्ट एक मैं शॉर्ट में बता दूँ कि uh, मेरा गाइज you know गोल है, फर्स्ट गोल मेरा सबसे मेन गोल है mutual fund स्टॉक portfolio, जहाँ भी मैं सारा इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ। फर्स्ट गोल मेरा गाइज है वन करोड़ अमाउंट टच करने का, और उसके बाद सेकंड गोल है ट्वेंटी लैक्स का एंड थर्ड गोल है वन लैख सिक्सटी थाउजेंड का। सो, देखते हैं गाइज ये कब तक uh, होता है अचीव। बाकी मैं डेली बेस पे अपडेट देते रहता हूँ mutual fund portfolio, stock portfolio, तो जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं लॉन्ग टर्म पे आपको चैनल से डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो आइडिया मिलेगा गाइज। और अभी मैं बात करूँ गाइज आज का अपडेट का कि आज कितना आया है ऊपर या नीचे, तो आज भी गाइज ऊपर ही आया है portfolio, बट बहुत एकदम आप बोल सकते हो बहुत कम गेन्स हुआ है, seven hundred and eighty four rupees के अराउंड, zero point zero seven percent. But देखो नेगेटिव जाने से अच्छा है पॉजिटिव में कुछ भी आ रहा है, वेल एंड गुड है। एक्स आई आर आर दिखा रहा है सिक्सटी पॉइंट सिक्स सेवन और टोटल रिटर्न्स दिखा रहा है गाइस thirty six point six two percent. मतलब uh, जब मैंने स्टार्ट किया था गाइस uh, लगा नहीं था कि थर्टी परसेंट के ऊपर रिटर्न्स मिलेगा, बट अगेन फिर से कमेंट पे मत मार देना कि अभी मिल रहा है तो ज़्यादा खुश मत हो वगैरह, क्योंकि जब भी मैं ऐसे बोलता हूँ कमेंट्स में एक दो कमेंट तो आ ही जाते हैं। बट देखो जब तक आ रहा है अभी करंट की बात करेंगे, आगे जो भी रहेगा वो नीचे भी जाएगा तो आपको डेली बेस में अपडेट तो देता ही हूँ, तो आपको वो पता भी चल जाएगा और आपको भी एक आइडिया मिल जाएगा कैसे अप डाउन होता है। बट अभी फिलहाल करंट को एंजॉय करो गाइस, रिटर्न बहुत अच्छा है मेरा तो thirty six point six two percent है। करंट वैल्यू आपकी मेरी portfolio की दिखा रही है eleven lakh twenty three thousand six hundred and fifty four, तो जो कि अमेजिंग है। मतलब आ, मैं इसके बारे में भी क्या बोलूं, मैं तो सेटिस्फाइड हूँ गाइस रिटर्न से। बाकी एक दिन बचा है गाइस, कल पूरा एक साल हो जाएगा मुझे।
एक साल कंप्लीट होगा गाइस जर्नी करके। और एक साल में गाइस काफ़ी लाइक you know आप बोल सकते हो कि uh, अच्छा खासा लाइक you know return मिल गया 36.62 परसेंट बट अगर लॉन्ग टर्म पे भी ऐसे दे तो मज़ा आ जाए। बट एनी विच वे जो भी करते हैं mid cap mutual fund to invest in July 2024 so guys वो कौन से फंड्स मिड कैप के हैं जो आप इन्वेस्ट करने की सोच रहे हो? तो मैं आपको एक आर्टिकल शेयर कर रहा हूँ ये बट अगेन बहुत बड़ा Disclaimer दे रहा हूँ। रिकमेंडेशन या बाय वाला नहीं है गाइस इन्वेस्टमेंट करने से पहले और रिसर्च करो अपने लेवल पे एंड then अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी पे इन्वेस्टमेंट करना। ओके गाइस बाकी आप देखेंगे तो सबसे पहले पे है Axis mid cap fund second पे है PGIM India mid cap opportunities fund third पे है Invesco India mid cap fund fourth पे है Kotak emerging equity fund and last है फिफ्थ पे Tata mid cap growth fund. So ये पाँच फंड्स हैं मिड कैप फंड। आप अपने लेवल पर और रिसर्च करना, देन अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी पे फिर इन्वेस्ट करना। और गाइज कमेंट्स में बताओ अगर कोई कोई ऑलरेडी इन फंड में से किसी में इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो अब तक कितने टाइम में कितना इन्वेस्टमेंट करके कितना रिटर्न मिल गया है, एक बता देंगे तो मुझे और बाकी सबको भी आइडिया मिल जाएगा। थोड़ा आप चैनल का भी रिव्यू कर लेते हैं। 4086 सब्सक्राइबर हो गए गाइस, सो ऐसे ही चैनल को सपोर्ट दिखाओ गाइस। जो लोग ने वीडियो यहाँ तक देखा है और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो। मैं डेली बेस पे ऐसे ही mutual fund portfolio का अपडेट देता हूँ तो आपको चैनल से डेफिनेटली कुछ ना कुछ आइडिया मिलेगा। बाकी जो ऑलरेडी सब्सक्राइब है गाइस, आप लोग Instagram, फेसबुक, व्हाट्सअप सब जगह शेयर कर लो गाइस। इतना तो गाइस मैं आप सब लोग से एक्सपेक्ट करता हूँ। अब बात करते हैं मेरे स्टॉक portfolio का, इसमें क्या हलचल धमाल चल रहा है बताता हूं मैं आपको आगे। सो, अभी आप देखेंगे गाइस तो ये लो, ये रहा टोटल रिटर्न्स। आप देखेंगे तो 9480 रुपीस के अराउंड ऊपर नीचे हो रहा है, ये ऊपर नीचे 4.26 परसेंट टू नाइन ऊपर नीचे फ्लक्चुएट कर रहा है। तो ये है अभी टोटल रिटर्न्स का सीन। और बाकी आप देखेंगे आज का one day today's return 0.9493 percent के बीच में ऊपर नीचे फ्लक्चुएट होते जा रहा है, वो आगे पीछे और ऊपर नीचे भी जा रहा है। बट अभी आज के दिन अच्छा लाइक you know return आया है। टोटल रिटर्न अभी देखेंगे तो 9400 के ऊपर अराउंड 500 के बीच में आ रहा है, तो जो कि वेल एंड गुड है। मतलब ठीक है, मतलब अभी देखते हैं गाइज लॉन्ग टर्म पे क्या देता है। बाकी डेली बेस पे तो ऐसे अपडेट देता हूँ। अब इसका मैं एक अपडेट दूं तो अप्रैल ट्वेल्थ से मैंने इन्वेस्टमेंट किया था, तो ऑलमोस्ट लाइक ढाई महीने के ऊपर होने आ गया है। अभी ये मंथ में ऑलमोस्ट लाइक जुलाई ट्वेल्थ को तीन महीना हो जाएगा। बात करते हैं मेरे Upstox का mutual fund का। सो, इसमें कितना रिटर्न अब तक मुझे मिला है? मिला है 6.08 परसेंट, एट हंड्रेड एंड एटीन रुपीज़ का टोटल रिटर्न है। इन्वेस्टेड अमाउंट अभी दिखा रहा है 13,441। इसमें गाइज मैंने मई मंथ से चालू किया था इन्वेस्टमेंट। सो इसमें भी तीन फंड्स हैं मेरे, Nippon India small cap, Quant small cap and S B I small cap fund. तो तीनों अभी तक रिटर्न्स ही दे रहे हैं। अच्छा, निपॉन ने तो 7.31% दिया हुआ है, क्वांट ने 3.91 और एस बी आई ने 1.38%। तो ओवरऑल आप देखेंगे गाइस तो ठीक है, 6.80% का रिटर्न है, ग्रेट है। बाकी जो भी रहेगा इसका भी मैं आपको ऐसे ही डेली अपडेट देते रहूंगा। कमेंट है निपॉन स्मॉल कैप ने तो रिकॉर्ड बना दिया। I was shock to see yesterday returns. Return तो काफ़ी अच्छा ही दिया है, मतलब निपॉन मेरा भी अच्छा ही रिटर्न दे रहा है। वन डे तो छोड़ दो, यस्टरडे या वन डे का एक मैं हटा के अगर बोलूँ मैं, मेरा ओवरऑल अब तक का रिटर्न जब से इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ तो तब ओवरऑल रिटर्न भी मेरा निपॉन बहुत अच्छा दे रहा है। कमेंट है कितने स्टॉक में इन्वेस्ट है? मेरा तीन स्टॉक्स में इन्वेस्ट है। जो भी मेरा portfolio में अभी तक मैंने जो इन्वेस्टमेंट किया मैंने तीन स्टॉक्स में डाला है, और मोस्टली आप बोलेंगे तो मैंने दो स्टॉक्स में रखा है। थर्ड स्टॉक्स में तो ना के बराबर है, एकदम ना भी नहीं बोल सकता मैं, बहुत ही ना के बराबर है। तो मोस्टली तीन स्टॉक्स मेरे है, और मे बी शायद वो थर्ड स्टॉक्स जो है वो शायद आने वाले टाइम पे मैं हटा भी दूं, और मे बी शायद सब स्टॉक्स का जो भी है लाइक you know ज़्यादा स्टॉक्स रखा नहीं मैंने अभी तक फिलहाल, जिसमें मुझे एकदम बिलीव है मैं उसी में डाल रहा हूँ, बिकॉज uh, जब तक मुझे एकदम स्ट्रॉन्ग बिलीव नहीं आएगा तब तक मैं स्टॉक्स में नहीं डालूंगा, कोई भी ऐड नहीं करूंगा एक्स्ट्रा अनटिल अनलेस मुझे बहुत ज़्यादा, क्योंकि देखो अगर मैं स्टॉक्स में डाल रहा हूँ तो मुझे खुद को कॉन्फिडेंस आ रहा है मैं तो ही डालूंगा, वरना मैं unnecessarily like you know just because portfolio में स्टॉक के पच, दस पंद्रह बीस डालना है नाम के लिए बस मैं ऐड नहीं करने वाला। टाइम के साथ ऐड करूंगा, जैसे जैसे मुझे अगर कोई स्टॉक्स में बिलीव आ रहा है, कॉन्फिडेंस आ रहा है तो वो भी ऐड करते रहूंगा। नहीं भी आएगा तो एक भी रख सकता हूँ स्टॉक, दो भी रख सकता हूँ, तीन भी रख सकता हूँ, सब सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है। इनका कमेंट है bro my stock portfolio one day return 0.17% and mutual fund returns 1.32%। Very nice brother. Guys फिर वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। एंड गाइस ऐसे ही चैनल को सपोर्ट दिखाओ गाइस, ज़्यादा दिखाओ, लेकिन गाइस कभी भी कम मत दिखाना। और ये साल गाइस 10,000 सब्सक्राइबर का टारगेट है गाइस। जुलाई आ गया है, अब चार पाँच महीने, पाँच छः महीने बचे हैं, तो पाँच महीना बोल सकता हूँ मैं बचा है। तो गाइस ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। इतना गाइस मैं आप सब लोग से आप सब लोग से एक्सपेक्ट करता हूँ। तो गाइस ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सपोर्ट दिखाओ। बाकी एक चीज़ ज़रूर करो, आप लोग अपना ख्याल रखो, ध्यान रखो, बाय एंड टेक केयर।